मैंने दाल भिगो के रख ली थी रात को और सुबह इसके छिलके उतार के इसको धुल के अब इसको मैं सिल पर पीस रही हूँ। पीसने से ये मिक्सी में भी पिस जाती है, पर सिल पे थोड़ी दरदरी सी रहती है तो उस पर थोड़ा, थोड़ी मतलब मोटी सी रहती है तो उसका टेस्ट अच्छा आता है। तो बस यही मैं पीस के अब इसको रख ले रही हूँ। और moong daal ke mugode तो बरसात के मौसम में mugode हो, पकौड़े हो या चटपटी चीज़ें तो बहुत अच्छी लगती है। तो आज हमारे घर में बन रहे हैं moong daal ke mugode. इसको मैं पीस के इसमें सारे मसाले भी मिक्स करूँगी। तो ये मेरा पिस रहा है धीरे धीरे बस हो गया है। इसको एकदम बारीक नहीं करना है, थोड़ा दरदरा ही रखना है और एकदम महीन भी नहीं करना और ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना, एकदम सही मतलब फिक्स साइज़ रखना रखना है इसका। तो मैं ये, मैंने ये पीस लिया है सारा। अब मैं इसको एक कटोरे में इकट्ठा कर ले रही हूँ। इसको अच्छे से कर लेंगे। अच्छे से करने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी कटी हुई प्याज और इसमें आप हरी मिर्च, हरा धनिया भी डाल सकते हैं। हरी मिर्च मैंने बच्चों की वजह से नहीं डाली है, ज़्यादा तीखा नहीं खाते बच्चे। अगर आपके यहाँ खाते हैं तो आप इसमें हरी मिर्च काट कर काट कर डालिए, थोड़ा सा लहसुन डालिए और अदरक डालिए तो इसका टेस्ट और भी एकदम अच्छा होता है। हरा हरा धनिया और डालिए साथ में इसमें। अब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। मैंने नमक डाला है इसमें। नमक डालने के बाद इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। हाँ अब इसमें हम गरम मसाला मिला, मैं गरम मसाला डालेंगे इसमें और हरा धनिया, सूखा धनिया सॉरी, और थोड़ी सी लाल मिर्च, जितना आपको तीखा या चटपटा आपको जितना खाना है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और हाँ गाइस, मैंने इसमें आलू मिक्स कर लिए हैं, वो मैं आपको दिखा नहीं पाई हूँ। छोटे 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 पीस किए थे मैंने आलू के, वो इसमें मैंने मिक्स किए हैं। बिना आलू डाले भी आप इसको बना सकते हैं। मैंने इसमें डाला है कि आलू डालने से थोड़ा इसका टेस्ट थोड़ा डिफरेंट हो जाता है तो अच्छा लगता है। तो मैंने थोड़ी सी बिना आलू मिलाए, मतलब बिना आलू के निकाल लिए अलग बाउल में। ये देखिए, ये इसमें आलू नहीं मिला हुआ है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये तेल मैंने गर्म होने रख दिया था, जब तक मैं ये सारी प्रोसेस कर रही थी मसाले मिलाने की, तब तक ये मेरा तेल गर्म हो रहा है। इसको अच्छे से गर्म करना। ये मैंने सरसों का तेल लिया है। सरसों के तेल में पकौड़े बहुत अच्छे लगते हैं। moong daal ke mugode हमेशा सरसों के तेल में ही बनाइए, इसका अलग ही स्वाद आता है। अब ये मेरा गर्म हो रहा है, देखो इसमें अब ये एक एक करके इसमें डालेंगे हम। और हाँ, गैस को ज़्यादा हाई नहीं रखना है, मीडियम में रखना है, ताकि ये ऊपर से जले नहीं। अगर आपने तेज़ गैस रखी तो इसमें क्या ये ऊपर ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे, तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। तो गैस को स्लो रखना है, ज़्यादा ज़्यादा स्लो भी नहीं, मतलब सही रखना है, मीडियम में रखना है एकदम। तो ये एक एक करके मैं इसमें डाल रही हूँ। बताना आपको कैसे लगते हैं ये moong daal ke mugode, मुझे तो बहुत अच्छे लगते हैं।
इसको इसमें अब देखो इसको धीरे धीरे चलाएंगे, एक एक करके इसको पलट देंगे इसमें। देखो ये गोल्डन ब्राउन होने लगे हैं हल्के हल्के, थोड़ा सा और करेंगे इसको। देखिए ये धीरे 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 ऐसे इसको घुमाइए और ये भुनने के बाद थोड़े थोड़े देखो मेरे एक दो इसमें हो चुके हैं, इसको ऐसे घुमाऊंगी इसको एकदम अच्छे से फ्राई करना है इसको। थोड़ा टाइम लगता है ये सब करने में क्योंकि mugode सेकने में टाइम लगता है एकदम। अब ये देखो मेरे हो गए हैं, अब मैं इसको निकाल लूँगी। देखिए अब ये सर्व करने के लिए रेडी हो गए हैं। देखिए।